चलिए, आज सुनते हैं सड़क कहाँ जाती है। भीखू हलवाई का बेटा बच्चू एकदम मनमौजी था। मन है तो काम कर लिया, नहीं है तो फिर पड़ा रहने दो। हो जाएगा जब होना होगा। एक दिन उसने दुकान से एक दोना भरकर जलेबियाँ ली। वो गाँव के बाहर जाने वाले सड़क के किनारे जाकर बैठ गया और जलेबियाँ खाने लगा। तभी वहाँ पर एक थका हारा यात्री आया। वो बच्चों से बोला, अरे भैया, बड़ी दूर से चलकर आ रहा हूँ। मुझे बड़ी भूख लगी है। क्या यहाँ पर कुछ अच्छा खाने को मिलेगा? तो बच्चों ने उसे एक जलेबी दी और कहा, ये लो भैया, जलेबी खाओ और यदि तुम्हें ज़्यादा चाहिए तो भीखू हलवाई की दुकान पर चले जाओ, सब कुछ खाने को मिलेगा। यात्री ने देखा कि वहाँ पर दो सड़कें थी। उसने बच्चे से पूछा, अच्छा भैया, ये तो बताओ कि भीखू हलवाई के यहाँ इनमें से कौन सी सड़क जाती है? ये बात सुनकर जैसे बच्चों को बड़ी तसल्ली मिली। वो हंसकर बोला, ए भाई, तुम तो मुझसे भी ज़्यादा आलसी निकले। मेरे बाबा हमेशा कहते थे कि मुझसे ज़्यादा आलसी इंसान हो ही नहीं सकता। लेकिन अब मैं उन्हें बताऊँगा कि उनकी बात गलत थी। यात्री को समझ में नहीं आ रहा था कि ये मामला क्या है। उसने तो बस रास्ता ही पूछा था ना, अब इसमें आलसी होने का क्या बात है। खैर छोड़ो। उसने फिर से पूछा, ये सब छोड़ो और ये बताओ कि भीखू हलवाई का दुकान किस सड़क से होकर जाना पड़ता है? तो बच्चू ने बोला, अरे ऐसा है भैया, ये दोनों ही सड़कें कहीं भी नहीं जाती, बस वो यहीं पर पड़ी रहती है। हाँ हाँ, अगर कुछ तुम्हें खाना है तो थोड़े अपने हाथ पैर हिलाओ और खुद चलकर इस दाएँ हाथ वाली सड़क पर चले जाओ, सीधे दुकान पर पहुँच जाओगे। और कहीं सड़क के भरोसे रुक गए तो भैया यहीं खड़े रह जाओगे, क्योंकि ये सड़क तो महा आलसी है। ये तो बरसों से यहीं पर पड़ी हुई है, ये तो कहीं जाती भी नहीं। ये सुनना था कि यात्री का हँसी के मारे बुरा हाल हो गया। हँसते हँसते वो दांत हाथ हँसते हँसते वो दाएँ हाथ वाली सड़क पर चल दिया। गया।
इस तरह सड़क की कहानी खत्म हुई।